जय जिनेंद्र सादर में आज मैं आपके सामने एक नई विषय वस्तु को लेकर के प्रस्तुत हुआ हूँ। जैसा कि आप जानते ही हैं कि मेरी हमेशा ये भावना रहती है कि मैं हमारे धार्मिक शास्त्रों की बातों को, पुराणों को, कहानियों को या वस्तु स्वरूप को नए नए रूप से प्रस्तुत करूँ। उसी श्रृंखला में एक छोटा सा प्रयास मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये प्रयास पसंद आएगा। अब बिना किसी भूमिका के मैं आपको बताता हूँ कि हम क्या करने वाले हैं। एक्चुअली हम खेलने वाले हैं एक गेम। ऐसा गेम खेलने वाले हैं कि आपके समक्ष ये जो सामने इमेज दिखाई दे रही है, ऐसी दो images दिखाई देंगी जो कि ब्लैक एंड वाइट होंगी। ब्लैक एंड वाइट इसलिए होंगी क्योंकि हम इस कंपटीशन को थोड़ा और टफ बनाना चाहते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि सामने जो चित्र दिया गया है ये कोई साधारण चित्र नहीं है, बल्कि jain धर्म में और jain पुराणों में एक विशेष स्थान रखता है। आपने यह जो चित्र दिया गया है, इस चित्र को अपने नगर में देखा होगा, विशेषकर अपने मंदिरों में देखा होगा अथवा पुराणों में आपने इस चित्र को देखा होगा। किसका है यह चित्र? ये चित्र है bhagvan mahaveer के जीव का। ये तब की बात है जब bhagvan mahaveer शेर की पर्याय में थे। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं कि bhagvan mahaveer के जीव जो शेर की पर्याय में हैं वो हिरण को मार करके उसे खा रहे हैं। तभी आकाश में दो चारण ऋद्धिधारी मुनिराज जो हैं वो गमन कर रहे होते हैं और वो देख लेते हैं कि ये तो bhagvan mahaveer के जीव हैं और ये कैसा कार्य कर रहे हैं। तो वो उनको आकाश मार्ग से उतरकर नीचे उनको संबोधन देने के लिए आते हैं। सिंह सिंह की पर्याय में होकर के उस संबोधन को समझ लेता है। बहुत मार्मिक और सुंदर कहानी है। अगर आप इस कहानी को विस्तार से जानना चाहते हैं तो यहाँ पे जो आपको लिंक दिखाई दे रही है उस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो इस पूरी कहानी को समझ सकेंगे। चलिए, तो मैं ये सोच करके चलता हूँ और ये समझ करके चलता हूँ कि आप इस कहानी को जानते होंगे, पहचानते होंगे और आपने ये पाठशाला में सुनी होगी। तो इसीलिए अब हम डायरेक्ट अपने विषय पर आते हैं। यहाँ पर आपको ये दो images दी गई हैं और डिफरेंसेस बताने हैं। तो जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा था कि आपको ये डिफरेंसेस बताने हैं और इन डिफरेंसेस को बताने के लिए आपको अच्छा टाइम भी दिया जाएगा। आपको टाइम दिया जाएगा 20 सेकंड का। हर एक 20 सेकंड के बाद मैं आपको एक diffrence बताऊंगा जो इन दोनों images में होगा और आपको 20 सेकंड के अंतर्गत एक diffrence बताना है। टोटल इसमें छः डिफरेंसेस हैं और वो डिफरेंसेस आपको बताना है। तो चलिए बिना किसी देरी के और अब आगे की भूमिका बिना बनाए हुए हम डायरेक्ट आते हैं और इसको शुरू करते हैं। तो क्या आप तैयार हैं इस गेम को खेलने के लिए? चलिए शुरू करते हैं and your time starts now.
चलिए, आपका समय समाप्त होता है। सबसे पहला मैं यहाँ जो diffrence बताना चाहूँगा वो ये है कि जैसे कि आप देख सकते हैं, स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि यहाँ जो हिरण है उस हिरण का पैर है और इस वाली इमेज में हिरण का पैर नहीं है। तो ये जो bhagvan mahaveer के जीव हैं, सिंह जो हैं, उन्होंने इस हिरण को मारा हुआ है और इस मरे हुए हिरण को पड़ा हुआ देख करके भी यहाँ पर दो चारणऋद्धिधारी मुनिराज ने उनको उपदेश दिया और bhagvan mahaveer के जीव ने ऐसी पर्याय में भी उपदेश का लाभ ले लिया। ये विचार करने वाली बात है और सोचने की बात है। जरा सोचिए, जब पूंछ वाले सम्यक दर्शन की प्राप्ति कर सकते हैं तो हम और आप मूछ वाले अर्थात मनुष्य गति के जीव सम्यक दर्शन की प्राप्ति क्यों नहीं कर सकेंगे? अर्थात अवश्य ही कर सकेंगे। चलिए, तो एक diffrence मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले diffrence की ओर। तो तैयार हो जाइए और आपका समय शुरू होता है अब। चलिए, आपका समय यहाँ पर समाप्त होता है। हम अगले diffrence की ओर बढ़ते हैं और अगला diffrence जो हमें यहाँ पर दिखाई देता है, देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर शेर रो रहा है और यहाँ आंसू आ रहे हैं उसके। इस वाली इमेज में जो आंसू आ रहे हैं वो पूरे हाथ तक आ रहे हैं और इस वाली इमेज में हाथ तक नहीं आ रहे हैं। यहाँ जो स्पेस है वो खाली रह रही है। तो अगला diffrence यहाँ पर यही है। देखिए, विचार करने वाली बात यह है कि शेर जो है वो मनुष्यों की भाषा नहीं जानता और चारणऋद्धिधारी मुनिराज जो हैं वो तिर्यंच गति के जीव की भाषा नहीं जानते, फिर भी उन्होंने संबोधन दिया और शेर की ऐसी पात्रता थी, ऐसी योग्यता थी जो उसको समझ में आ गया। अच्छा, ये हमें कैसे पता चलता है कि समझ में आ गया? ये जो आंसू है ना, आंसू, इन आंसुओं से पता चलता है। सिंह ने मुनिराज का उपदेश सुना, उसको समझ में आया और उसको फिर प्रायश्चित हुआ, पश्चाताप हुआ और ये जो आंसू हमारे को दिखाई दे रहे हैं ये उसी प्रायश्चित और पश्चाताप के दिखाई दे रहे हैं। सोचिए, विचार कीजिए, जब हमारी योग्यता जागृत हो जाती है तो हमें जंगल में भी, ऐसे अवस्था में भी उपदेश देने वाले मिल जाते हैं और हमारा कल्याण हो जाता है। चलिए, तो यहाँ पर दो diffrence हो चुके हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले diffrence की ओर और, आपका समय शुरू होता है अब।
चलिए, आपका समय यहाँ पर समाप्त होता है। यहाँ अगला diffrence जो हमारे को दिखाई देता है वो स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है कि इस वाली इमेज में जो मुनिराज बैठे हुए हैं उनके पास पीछी भी है और कमंडलू भी है, लेकिन इस वाली इमेज में हम ये साफ देख सकते हैं कि मुनिराज के पास कमंडलू तो है लेकिन पीछी नहीं है। तो इस इमेज में अगला diffrence जो है वो है पीछी का। अच्छा, आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि हमारे दिगंबर मुनिराजों के पास एक हाथ में पीछी और दूसरे हाथ में कमंडलू होता है। यहाँ चूंकि पीछी गायब थी, उस पीछी का उद्देश्य भी हम जल्दी से समझ लेते हैं। दिगंबर मुनिराजों के पास जो पीछी होती है वह उनके अहिंसामय जीवन का प्रतीक होती है। जैसे कि आप जानते हैं कि jain धर्म में अहिंसा को विशेष महत्व दिया गया है और मुनिराज की ये भावना होती है कि उनके निमित्त से किसी भी जीव की हिंसा नहीं हो। इसीलिए जब वो किसी स्थान पर बैठते हैं अथवा किसी वस्तु को अथवा किसी शास्त्र को लेते हैं तो उसको बराबर परिमार्जित करते हुए अथवा उस स्थान पर जो जीव होते हैं उनको पीछे से हटाते हुए वो उस स्थान पर बैठते हैं अथवा किसी वस्तु का ग्रहण करते हैं। पीछी ही इसलिए होती है क्योंकि आपने देखा होगा कि पीछी जो होती है वो मयूर पंख की होती है और मयूर पंख बहुत सॉफ्ट होता है, बहुत कोमल होता है और उससे जीव आसानी से हट भी जाते हैं, उनकी हिंसा भी नहीं होती और मुनिराज की जीव दया का पालन भी भली भांति हो जाता है। तो इस चित्र में जो यहाँ पर अगला diffrence था वो था मुनिराज की पीछी का। चलिए, तीन डिफरेंसेस हम यहाँ पर देख चुके हैं। अब अगले चौथे diffrence की ओर आते हैं और आपका समय शुरू होता है अब। आपका समय समाप्त होता है अब। चलिए अब हम यहाँ पर अगले diffrence की ओर बढ़ते हैं और यहाँ पर अगला diffrence है, आप इस वाली इमेज में देख सकते हैं कि अरहंत परमेष्टि के ऊपर छत्र नहीं है, जबकि दूसरी इमेज में हमें छत्र साफ-साफ दिखाई दे रहा है। आप लोग मंदिर जी जाते होंगे, वहाँ पर आपने अरहंत परमेष्टि की प्रतिमा के ऊपर छत्र अवश्य देखा होगा। ये छत्र क्या होता है इसको हम फिर कभी विस्तार से समझेंगे, लेकिन संक्षेप में अभी इतना समझ लीजिए कि अरहंत परमेष्टि के अष्ट प्रातिहार्य होते हैं और उन अष्ट प्रातिहार्यों में से छत्र जो है वह एक प्रातिहार्य होता है। चलिए आगे की diffrence की ओर बढ़ते हैं और आपका समय शुरू होता है अब।
आपका समय यहाँ पर समाप्त होता है। इस पिक्चर में अगला यहाँ पर जो हमें diffrence दिखाई देता है वो diffrence है एक्स्ट्रा घास का। देखिए आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर घास है और यहाँ पर नहीं है, अथवा आप ये भी कह सकते हैं कि यहाँ पर घास नहीं है और यहाँ पर है। तो ये जो घास है वही हमारे इस पिक्चर का अगला diffrence है। तो आप यहाँ पर पाँच डिफरेंसेस को जान चुके हैं, समझ चुके हैं। मैंने इस चित्र के माध्यम से आपको कहानी भी बताने की कोशिश की, इस चित्र को भी समझाने की कोशिश की। अब यहाँ पर एक diffrence बाकी रह गया है और मैं वो एक diffrence बताने वाला नहीं हूँ। अब आप लोगों को इस दोनों images को अच्छे से देखना है। वो एक diffrence क्या रह गया है वो आप लोगों को मुझे कमेंट में बताना है। आप कमेंट कीजिए, मैं उनको देखूंगा और बताऊंगा कि वो सही diffrence है कि नहीं है। ये एक छोटा सा प्रयास था और ये इस तरीके का मेरा पहला प्रयास था। मुझे अवश्य बताइएगा कि आपको ये प्रयास कै एक बात और, आपके कितने diffrence सही रहे ये कमेंट में अवश्य बताइएगा।